श्वारमान रहीम, कातिल एलेक्टिक 70 लोगों को कराची में मारने के बाद, उन्नीत की तज़्दीक होने के बाद ये कातिल एलेक्टिक चाती है, कि मजीद लोगों की कराची के अंदर अमवाद हो, शादमान में इस वक्राची में मौझूद हैं, और आप को मैं दिखाऊं, यह आप हाला देखें यह के अलेक्टिक ने हाई टेंशन की PMT को रोडों को इस तरह रख दिया है ताकि इससे जो है लोगों की मज़ीद हमवाद हो यह देखें यह तो हाल है इनका और यह तक्रीबन 15 दिन से इसी कंडिशन में पढ़ा हुआ है और सामने फ्लैट है खुदा ना हास्ता इसके अंदर कोई मसले होते हैं यह कोई स्पार्प होता है यह कोई हासा होता है तो यहाँ पे लोगों की किस तरह यहाँ बजीद जाने जाएंगी जो कि के अलेक्टिक लेगा आप देखनें सामने फ्लैट मौझूद है ये गली मौझूद है सामने ये मज़िद है लोगों का आना जाना है ये आप देखें ये तार इन्होंने रोड के उपर इस तरह छोड़ दिया है ये के अलेक्टिक मज़ीद चाहती है लोगों के अंदर लोगों की कलाची के अंदर मौत को लिया जाए मौत को उगला जाए आप देखें यह इस तरह और ने शादमान पे इस तरह और ने प्यम्टी को रखा हुआ है यह देखें आप हालत देखें यह हाई टेंशन ग्यारा हजार वाल्ड यहां से गुजर रहा है नहां बच्चे भी आते हैं खेलते हैं यह अब पूरे कंडिशन देखें मगर यह बेहिस इदारा कभी जिन्दगी में ना सुदरेगा ना सुदर सकता है क्योंकि यह एक माफिया बन चुकी है यह देखें आप पूरा यह यह देखें सामने फ्लैट है यह इनका में गेट है फलैट का और यह गाड़ी पर यह नहोंने तेखें 15 दिन से इसी तरह रखके छोड़ दिया है ठीक है यह देखें यह इन्होंने यह हरकत किया है और कोई पूछने वाला नहीं है कोई कहने वाला नहीं है हाला कि यह अंदर रख सकते हैं मगर इन्होंने अपने असानी के लिए पेमटी को इसके उपर छोड़ दिया है खुदारा इस काती रेलेक्टिक को स्पोस करें और इस वीडियो को जादा जादा शेयर करें बहुत बहुत शुगरिया